अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? मुझे पूरी उम्मीद है एकदम ज़बरदस्त होंगे। तो जो आज मैं वीडियो डिस्कस करूंगा वो AUTOMOTIVE TECHNICIAN 2 है, यानी कि इसकी क्लास 2 है और आज हम वो इसी को डिस्कस करेंगे। तो जैसे कि हम बहुत सारी बेसिक चीज़ों को डिस्कस करते आ रहे हैं, इसी तरीके से इस तरह बेसिक चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे और कैसे हम आइडिया लगाएंगे कि टेक्नीशियंस के लिए कि क्या-क्या उनके लिए LEARNING बेस्ट हो सकती है। तो जो आज हम डील करेंगे वो डेंसिटी, एनर्जी, फोर्स, वर्क और उसके साथ साथ न्यू टॉर्क को डिस्कस कर लेंगे। तो देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं इसके अंदर जो हम समझ सकते हैं और हम इसको किस तरीके से अपने डायग्नोजिंग चीज़ों के अंदर इस्तेमाल करेंगे। देखने में तो ये बहुत डिफ़िकल्ट और टफ लग रही हैं क्योंकि फ़िज़िक्स की चीज़ें हैं और आप लोग जानते ही हैं फ़िज़िक्स की चीज़ें थोड़ी सी जो है बोरिंग होती हैं और उनको पढ़ने का दिल बिल्कुल नहीं करता। लेकिन यहाँ पर जब हम पढ़ेंगे तो हमें अच्छा लगेगा क्योंकि हम इसकी प्रैक्टिकल चीज़ों को देख रहे होंगे। तो चलें इस तरीके से बात स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हमारी डेंसिटी है, आप लोगों ने नॉर्मली नोट किया होगा कि किस तरीके से डेंसिटी लो होने से हमारी आइस क्यूब जो होती है वो वाटर के ऊपर फ्लोट करने लग जाती है। इस तरह डेंसिटी लो कंसीडर हो रही होती है उस चीज़ की, यानी कि उसका मास और, अ, उसकी वॉल्यूम से जो रिलेशन होता है वो डेंसिटी कहलाता है। और इसी तरीके से जब हम, अ, गाड़ियों के अंदर बात करें डेंसिटी कहाँ यूज़ होती है, तो वो हमारी इनटेक मैनिफोल्ड में जो गाड़ी एयर सक करती है वो डेंसिटी, एयर डेंसिटी कहला रही होती है कि कितनी एयर डेंस है जो वो इनटेक ले रही है और उस पर हमारी गाड़ी का क्या रिस्पॉन्स है। तो हमारी गाड़ी के ईसीयू के लिए ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि कितनी एयर जो है ना उसने इनटेक की और कितनी हाईली डेंस वो एयर है। इसी तरीके से हम अगर एनर्जी की तरफ आ जाएँ तो जूल्स के ऊपर बात हो रही होती है और कितनी एनर्जी बर्न हो रही है और कितनी फ्यूल हमारा जो है ना कंजप्शन हो रहा है। एनर्जी के अंदर जो हमारा मेन सोर्स होता है AUTOMOBILE के अंदर वो होता है पेट्रोल या सीएनजी या डीजल या ऐसी चीज़ें जो हम आजकल यूज़ कर रहे हैं। इलेक्ट्रिसिटी भी हो रही है, लेकिन यहाँ पर जो हम मैं बात कर रहा हूँ वो एज अ पेट्रोल अगर बात करें तो हमारा पेट्रोल एक केमिकल कंपाउंड है जो कि एनर्जी अपने अंदर रखता है और उसको बर्न करने के बाद हम वो एनर्जी यूटिलाइज करते हैं, जिसका जो, अ, एसआई यूनिट होता है वो जे से एब्रीविएशन होती है उसकी, यानी कि जे से उसको लिखते हैं जूल्स में। अब फोर्स की बात करें तो फोर्स में चेंज, रेट इन चेंज आए कि किसी चीज़ का में अगर उस पर कोई चीज़ अप्लाई की जाए तो उसके अंदर जो चेंज आएगा, यानी कि वो थोड़ा बहुत ट्रैवल करेगी या उसको वो थोड़ा मूव कर जाएगी या हरकत में आएगी, तो ये फोर्स कहलाती है। और इसका जो सैम्पल है वो कहलाएगा न्यूटन, जो एन से जाहिर करेंगे। तो वर्क के ऊपर बात करते हैं तो वर्क को भी हम जूल से ही करते हैं, जिसका जे इसका सिंबल होगा। और वर्क जो होगा उसी तरीके से जो चीज़ किसी चीज़ पे फोर्स अप्लाई की जाए, यानी इसमें फोर्स लिंक हो रही है, फोर्स अप्लाई की जाए और उस फोर्स के अप्लाई होने पर वो चीज़ थोड़ी सी मूव कर जाए, हरकत कर जाए, तो हम उस पर ये कहेंगे कि एक वर्क इस पे अप्लाई हो चुका है, यानी कि एनर्जी का एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में तब्दील होना। तो इसी तरह अगर हम अगर पावर की बात कर लें तो पावर को हम डोनेट करते हैं डब्ल्यू से, यानी वाट।
और इसी तरीके से है इसके अंदर जो भी चीज़ हम गाड़ी के आउटपुट की बात करें तो वो वॉट से रिलेटेड होती है या फिर हॉर्स पावर से रिलेटेड होती है। अब की जो भी गाड़ियाँ, जो भी चीज़ें हम बना रहे हैं उनमें ज़्यादातर हॉर्स पावर डिस्कस नहीं होता, तो वॉट पे ही बात होती है। अब पावर का जो जो रिलेशन होता है वो होता है rate of change of work, work done, जो कि काम किसी भी उस पर किया जाए रिलेटेड टू टाइम, एक ख़ास वक्त के अंदर एक ख़ास वक्त पर काम होना, तो वो पावर या वॉट कहलाता है। तो ये इजी समझ में आने वाली चीज़ है। हमारी बहुत सारी मोटर्स जो होती हैं वो वॉट बेस होती हैं, तो जितना ज़्यादा वॉट होगा यानी उतनी ज़्यादा वो उसमें पावर होगी उस मोटर के अंदर। इसी तरीके से हमारे गाड़ियों के अंदर जो एक्चुएटर्स लगे हुए होते हैं वो एक्चुएटर भी वाट बेसिस पे काम कर रहे होते हैं, एम्पेरेज वाट बेसिस पे, तो वो उनकी पावर कहलाती है। अगर टॉर्क की बात करें तो टॉर्क न्यूटन मीटर में इसका जो वो यूनिट है, और उसके अलावा जो टर्निंग फोर्स जो भी होती है वो टॉर्क कहलाती है। इसके अलावा बाकी चीज़ें देख लेते हैं जैसे वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, मोमेंटम, फ्रिक्शन, ये तमाम चीज़ें भी हम AUTOMOBILE में अक्सर यूज़ कर रहे होते हैं। डाटा लिस्ट के अंदर, एनालिसिस में, इंजन के प्रॉब्लम्स में, स्पीड्स के, वाइब्रेशंस के अंदर, नॉइस के अंदर। तो वेलोसिटी के बारे में हम बात करें तो व्हीकल वेलोसिटी क्या है और क्या होनी चाहिए, एक्चुअल हम किस स्पीड पे चल रहे हैं और हमें डाटा लिस्ट क्या पैरामीटर्स दिखा रहा है, ये चीज़ें हम डाटा लिस्ट को पढ़ने में यूज़ करते हैं। एक्सेलरेशन का भी यही हिसाब है। और इसी तरीके से जो डिफरेंट सेंसर्स लगे होते हैं जो व्हील के ऊपर होते हैं वो उसकी व्हीकल की एक्सेलरेशन बता रहे होते हैं, जो व्हीकल की कभी-कभी स्पीड के उस पर होती है। और इसी तरीके से जो मोमेंटम की जब बात आएगी तो हम डायरेक्ट फ्लाई व्हील की तरफ जाएंगे। फ्लाई व्हील के अंदर जो मोमेंटम क्रिएट होता है और जो कि एक मास और वेलोसिटी के साथ सर्कुलेशन उसकी कहलाता है। इसी तरीके से जैसे वेलोसिटी है उसका जो, जो यूनिट है वो जो कहलाएगा वो एम ऑब्लिक एस यानी मीटर पर सेकंड, और एक्सेलरेशन का मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और मोमेंटम का इसी तरीके से K G into metre per second. और जब हम फ्रिक्शन की बात करेंगे तो फ्रिक्शन में म्यू इसका जो है वो एसआई यूनिट होगा। और इसके फ्रिक्शन के अंदर जब हम बात कर रहे होंगे तो हमारी बात सबसे पहले जो ब्रेक्स की आ रही होगी, ब्रेक और डिस्क जब फ्रिक्शन क्रिएट करती है, जो वो फ्रिक्शन से हीट जनरेट होती है, और हीट जनरेशन के बाद जो है हमारी जो मैकेनिकल एनर्जी कन्वर्ट हो रही होती है हीट एनर्जी में, और हमारी गाड़ी वहाँ पर स्टॉप हो रही होती है। इसी तरीके से ये तमाम चीज़ें जो है ना हम लोग क्योंकि नॉर्मली डिस्कस कर रहे होते हैं, इसको डील कर रहे होते हैं, इसीलिए हमने इस चीज़ों को पढ़ते हैं। और ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो फिजिक्स की हम लोग नॉर्मली यूज़ कर रहे होते हैं। यहाँ पर पढ़ने में हमें इसलिए थोड़ा बेहतर लग रहा है क्योंकि हम ये चीज़ें सारी प्रैक्टिकली देख रहे होते हैं। जब हम प्रैक्टिकली इन चीज़ों को देख रहे होते हैं तो उसमें हमें बहुत ज़्यादा इंजॉय भी कर रहे होते हैं। वेलोसिटी यानी व्हीकल स्पीड जो है वो हम वेलोसिटी से एनालिस कर एनालिसिस उसका कर रहे होते हैं। और आपने शायद ये चीज़ नोट की होगी कि हमारी एक्चुअल जो गाड़ी की स्पीड जो हमें ऑडोमीटर पे दिखा रही होती है, कभी-कभी गाड़ी हमारी उस स्पीड से ज़्यादा चल रही होती है या उससे स्पीड से कम चल रही होती है। तो ऐसी चीज़ों को एनालाइज करने के लिए डाटा लिस्ट के अंदर हम यूज़ करते हैं। यानी मिसाल के तौर पर अगर कोई कस्टमर नॉन जेन्युइन टायर क्या, यानी टायर का जो डाया है वो ज़्यादा लगवा के आ गया तो गाड़ी की स्पीड में डिफरेंस आ जाएगा, या टायर कोई अपनी गाड़ी का रिकमेंडेड हिसाब से छोटा लगवा के आ गया तो उससे भी स्पीड में वेरिएशन आ जाएगी। तो ये चीज़ को भी एनालाइज करने के लिए हम डाटा लिस्ट यूज़ करते हैं, जिसके अंदर हमारे को डिफरेंट पैरामीटर की स्पीड्स मालूम चल रही होती हैं। इसी तरीके से हम एक्सेलरेशन को भी डील करते हैं, मोमेंटम को नॉर्मल इतना डील नहीं करते, लेकिन ये हमें इसकी नो how होनी चाहिए थोड़ी बहुत। तो अब नेक्स्ट हम देखते हैं स्लाइड की तरफ। टेम्परेचर जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट एलिमेंट है और इस पर भी हम बहुत ज़्यादा काम कर रहे होते हैं। हर चीज़ में हमें टेम्परेचर की ज़रूरत पेश आ रही होती है कि अभी क्या टेम्परेचर है और क्या एक्चुअली होना चाहिए। इसी सिस्टम के अलावा मज़ीद जो एम्बिएंट टेम्परेचर और रूम टेम्परेचर का जो है आपस में डिफरेंस हम लोगों को मालूम होना चाहिए और इसको हम डील कर रहे होते हैं अक्सर कि कभी-कभी हमारी रीडिंग्स जो होती हैं, हमारे जो सेंसर्स होते हैं थर्मिस्टर टाइप, वो हमें रॉन्ग रीडिंग्स दे रहे होते हैं, जिसकी वजह से हमारी जो इंजन का जो है ना कंडीशन चेंज हो जाती है। अब इसी तरीके से टेम्परेचर के अंदर भी दो यूनिट्स यूज़ हो रहे होते हैं, जो कि एक डिग्री होता है जिससे सी से डोनेट करते हैं और एक केल्विन होता है जो के से डोनेट हो रहा होता है। तो आपको जो इजी लगे आप यूज़ कर सकते हैं। उसमें नॉर्मली हम लोग सेंटीग्रेड में यानी सी में यूज़ कर रहे होते हैं तो हमें वो ज़्यादा बेटर लगता है। तो इसी तरीके से प्रेशर देख लेते हैं। हमारे बहुत सारे न्यूमेटिक हाइड्रोलिक चीज़ें जो होती हैं वो प्रेशर से रिलेटेड होती हैं, हम प्रेशर को डील कर रहे होते हैं। न्यूटन पर मीटर स्क्वायर या पैस्कल, इसको जो है हम नॉर्मली यूज़ करते हैं। पीएसआई यूज़ करते हैं जब हम टायर की बात कर रहे होते हैं। इसी तरीके से प्रेशर भी हमें डाटा लिस्ट के अंदर मिल रहा होता है और इसके भी डिफरेंट पैरामीटर्स को हमको हमने चेक करना होता है। हमारा हाइड्रोलिक सिस्टम अगर न्यूमेटिक या हाइड्रोलिक बेस है यानी ऑयल बेस है तो उस पर हमें प्रेशर के रीडिंग्स चेक कर रहे होते हैं और उसको डिफरेंट डाटा लिस्ट के एज पर मैनुअल उसको कंपेयर करके कंपैरिजन करके देखते हैं कि किस तरीके से इनमें जो है ना वेरिएशन आ रहा है या इसमें क्या एबनॉर्मेलिटीज़ आ रही हैं, प्रेशर क्या होना चाहिए और एक्चुअल प्रेशर क्या है। तो इस तरह की चीज़ें भी हम लोग देख रहे होते हैं। तो हमें फिजिक्स की ये दो एलिमेंट्स के अलावा ये इनमें भी थोड़ा सा थोड़ी सी स्टडी करनी होती है, तो इसमें भी हमें थोड़ी नो होनी चाहिए। मज़ीद ये कि इसके बाद जब हम देखेंगे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के अंदर हम बहुत सारी चीज़ें डील कर रहे होते हैं जो हमारे सिस्टम जो एक्चुएटर सेंट्रीफ्यूगल बेस पर ऑपरेट हो रहे होते हैं। यानी कि इसकी अगर मिसाल दें कि हम एक स्टोन को एक डोरी से बांध दें और उसको घुमाते रहें तो स्टोन की एक फोर्स जो एक्ट हो रही होगी वो उसको डोरी से अवे कर रही होगी, दूर कर रही होगी। तो ये एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्रिएट हो रही होती है। हमने डिस्ट्रीब्यूटर के अंदर देखा होगा, डिस्ट्रीब्यूटर के अंदर भी हमारे सेंट्रीफ्यूगल वेट्स लगे होते हैं जो किस तरीके से एक हाई स्पीड के बाद वो वेट्स खुल जाते हैं और उसके बाद जो है हमारी जो है ना वेट्स के ऊपर जो सेंट्रीफ्यूगल पर असर हो रहा होता है, यानी कि हमारा डिस्ट्रीब्यूटर के फोर्स पे असर हो रहा होता है। खैर यहाँ हम जो है डिफरेंट सेंसर्स के ऊपर बात करेंगे तो हमारे टायर्स इन्वॉल्व होते हैं जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स में बहुत ज़्यादा रोड फोर्स में इन्वॉल्व हो रहे होते हैं, यानी हमारा अगर टायर इम्बैलेंस है तो हम वहाँ पर हमारे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स उसकी बढ़ जाएगी तो हमें गाड़ी के अंदर वाइब्रेशन फील होने लग जाएगी। और बहुत सारी सर्कुलेटिंग प्लेट्स हैं जो रोटेशन पर होती हैं तो उनमें सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का डिस्टर्बेंस हो जाने से हमारे अंदर हमारी व्हीकल में वाइब्रेशन आ जाएगी।
उसके अलावा भी हमारे जो गियर है यानी एटीएम है उसके अंदर भी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बहुत अहम किरदार अदा कर रही होती है। इसी तरीके से अगर वेट्स की बात की जाए तो वेट्स तो चले हम डाटा लिस्ट में इतना नहीं देखते, लेकिन वेट्स की अपनी एक अहमियत होती है। AUTOMOBILE के अंदर जो हमारा वेट डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होना चाहिए, यानी कि हमारे जो आगे के और पीछे के जो टायर्स हैं उनमें जो है वेट जो है ना नॉर्मली इक्वल होता है, तो इसलिए वेट की भी एक अपनी अहमियत होती है। यानी नॉर्मली जहाँ इंजन माउंट होता है वहाँ वेट ज़्यादा होता है, तो इसी तरीके से वेट को भी कंसीडर करते हैं। तो अब हम आ जाते हैं centre of gravity, electricity, strength और क्रूजन। तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी के अंदर जब हम बात करेंगे तो वो वेट जो व्हीकल का सबसे ज़्यादा एक्ट हो रहा होगा अर्थ की उस जानिब जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी हो, यानी कि centre of weight of body, यानी नॉर्मली ये वो वेट होता है जो कि इंजन किससे थोड़ा सा बैक साइड पे होता है या इंजन वाली साइड के थोड़ा सा पीछे की साइड होता है, और इससे ही गाड़ी की स्टेबिलिटी जो होता है मेंटेन होती है। इसका भी जो है डाटा लिस्ट के अंदर कोई डिटेल नहीं आती, लेकिन यॉ रेट सेंसर के अंदर ये बात बहुत अहम होती है और ये बात बहुत कंसीडर की जाती है। अब यॉ रेट सेंसर क्या होता है? यॉ रेट सेंसर गाड़ी की जो टिल्टनेस और उसकी जो है ना आगे से जो थोड़ी सी टिल्ट हो जाए या पीछे टिल्ट हो जाए उस चीज़ को मेजर करके उसकी रीडिंग दे रहा होता है, और इसी हिसाब से ईसीयू जो ब्रेक ईसीयू है उसको रिजल्ट इसके दे रहा होता है। इलेक्ट्रिसिटी ये एक लंबा टॉपिक है, इसके ऊपर मैं कल एक अलग से एक वीडियो बना दूंगा और इस पर हम एक डिटेल में बात करेंगे। ये इलेक्ट्रिसिटी भी जो है ना डिफरेंट कंपोनेंट्स और डिफरेंट चीज़ों को एक दूसरे से लिंक करवा रही होती है, तो गाड़ी के अंदर इलेक्ट्रिसिटी तो मस्ट है। स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल जो कि मैं अब सस्पेंशन की बात करूँ तो स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल बहुत अहम चीज़ होती है कि मटेरियल के अपनी एक इलास्टिसिटी हो, स्ट्रेस लिमिट हो, वो सारी चीज़ें जो है सस्पेंशन के अंदर बहुत वैल्यू कर रही होती है। जैसे कि आपने देखा होगा कॉइल स्प्रिंग जो होता है उसके अंदर एक ख़ास किस्म का स्ट्रेस होता है, और आपने शायद ये चीज़ भी नोट की हो कि कॉइल स्प्रिंग ऊपर की जानिब से तो पतला और आहिस्ता आहिस्ता वो रोटेट होता हुआ वो नीचे की जानिब से मोटा होता जाता है, जिससे उसकी स्ट्रेस वैल्यू होती है। और यही स्ट्रेस वैल्यू जो है हमारे शॉक ऑब्जर्वर को जो है स्मूथ बनाती है और हमारा पूरा सस्पेंशन जो है ना वो रिलायबल रहता है और एक स्मूथ लेके चलता है। मटेरियल स्ट्रेंथ के अंदर जैसे कि हम देखते हैं कि हर मटेरियल की डिफरेंट स्ट्रेंथ होती है, एल्यूमिनियम, कास्ट आयरन, इसी तरीके से जो प्योर आयरन है, हर चीज़ की अपनी एक स्ट्रेंथ होती है। तो उसी स्ट्रेंथ के बिहाफ पर जो है उसका एक, एक वाइब्रेशन और उसकी एक स्ट्रेस जो होता है वो क्रिएट होता है। इस तरह का हम लोग एनवीएच में पढ़ते हैं कि जो भी वाइब्रेशन, नॉइस, हार्शनेस जो आती है वो इसी मटेरियल से रिलेटेड ही होती है और इसी मटेरियल की प्रॉपर्टीज़ पर डिपेंड कर रही होती है। तो इसी तरीके से अब हम क्रूजन की तरफ जाते हैं कि क्रूजन के अंदर हर वो चीज़ जो कि हमारी क्रूडेड हो जाए, हर चीज़ हर मटेरियल में क्रूजन होना ही होना होता है। इवन हमारा गोल्ड भी कोरोजन लग सकता है उसको भी। तो उसकी एक ख़ास जो है वाटर के साथ मॉलिक्यूल बना लेना, उसमें कोरोजन आ जाता है और यही कोरोजन का मटेरियल हर मटेरियल के अंदर हो रहा होता है। कभी किसी में बहुत स्लो होता है और कभी किसी में बहुत फास्ट होता है। तो AUTOMOBILE के अंदर भी कोरोजन को हम बहुत जहन में रखते हुए हर चीज़ को डिज़ाइन करते हैं, हर चीज़ को मैन्युफैक्चर करते हैं और उसकी प्रोटेक्टनेस प्रोटेक्टिव करने के लिए पेंट या उसके ऊपर जो है ना कोई लेयर लगा देते हैं। तो मेरे ख्याल से अब तक के लिए इतना ही। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।